हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं NTSE के लिए बेस्ट बुक्स के बारे में। सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट वाइज जो अच्छी बुक्स हैं उन पर डिस्कशन करेंगे और उसके बाद हम लोग जो स्पेसिफिक गाइड्स आती हैं NTSE के लिए उनका भी एक शॉर्ट रिव्यू कर लेंगे। सबसे पहले बायोलॉजी। बायोलॉजी के लिए मैं रिकमेंड करता हूं कि आप क्लास नाइन्थ और टेंथ की NCERT को अच्छी तरह से कंप्लीट कर लें। मतलब अगर आपसे किसी भी पेज का कोई भी डिटेल पूछ लिया जाए तो आपको वो याद होना चाहिए। अगर आपने ये लेवल अचीव कर लिया है तो आगे आपको बढ़ना है सेलिना की नाइन्थ और टेंथ बुक के बारे में। ये बुक्स आईसीएसई स्कूल्स में फॉलो की जाती हैं और इन बुक्स को मैं रिकमेंड इसीलिए करता हूं क्योंकि NTSE के कई सारे स्टेट्स के पेपर मैंने देखे हैं और मुझे ऐसे कम ही क्वेश्चन मिले हैं जिनके आंसर इन बुक्स में नहीं है। मतलब ज़्यादातर क्वेश्चन के आंसर्स आपको इस बुक में एक काफ़ी कंसाइज फॉर्म में मिल जाते हैं। अगर आपने ये बुक भी कंप्लीट कर ली है तो आप थोड़ी फर्दर डिटेल्स को जानने के लिए क्लास एलेवेंथ NCERT को पढ़ सकते हैं। इसमें भी आपको पूरी तरह से इसे नहीं पढ़ना, बल्कि कुछ स्पेसिफिक चैप्टर्स जो कि ह्यूमन सिस्टम्स पर बेस्ड होते हैं उन्हें एक बार रीडिंग दे लेना है। अगला हम लोग बढ़ते हैं केमिस्ट्री की तरफ। तो केमिस्ट्री में आपको क्लास नाइन्थ और टेंथ की NCERT तो पहले खत्म करनी है। आप अगर ये कर लेते हैं तो फिर क्लास एलेवेंथ की NCERT से mole concept, atomic structure, periodic table और केमिकल बॉन्डिंग जैसे चैप्टर्स पढ़ सकते हैं। अगर आपको मोल कॉन्सेप्ट में दिक्कतें आती हैं तो आप आरसी मुखर्जी करके एक बुक आती है, उसे थोड़ा सा सॉल्व कर लें। उनमें जो क्वेश्चंस और सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स दिए रहते हैं वो एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। अगला हम लोग बढ़ें अगर फिजिक्स की तरफ, तो फिजिक्स में आपको NCERT नाइन्थ और टेंथ पर ही स्टिक करना चाहिए। अगर आपने इसे कंप्लीट कर लिया है तो आप NCERT एग्जाम्पलर से कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपके पास समय हो तो आप क्लास एलेवेंथ की NCERT से बेसिक चैप्टर्स जैसे kinematics, force, work power energy जैसे चैप्टर्स पढ़ सकते हैं, क्योंकि इनमें जो कॉन्सेप्ट्स आप सीखते हैं उनसे कुछ क्वेश्चंस जल्दी बन जाते हैं NTSE exam में। अगला हम लोग बढ़े मैथ्स पे, तो मैथ्स में सबसे पहले तो आपको NCERT खत्म करनी ही है। उसके बाद आप आर एस अग्रवाल जैसी लेवल की कोई बुक बना सकते हैं, क्योंकि ये NCERT से 10-20% ऊपर के लेवल की होती है और इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं जिन्हें आप प्रैक्टिस के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने आर एस अग्रवाल खत्म कर ली है तो फिर आप आर डी शर्मा की तरफ बढ़ सकते हैं। आर डी शर्मा आपको पूरी बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपने अगर आर एस अग्रवाल कंप्लीट कर लिया है तो आप NTSE के लेवल को अचीव कर लेते हैं। आर डी शर्मा में कुछ क्वेश्चंस थोड़े डिफिकल्ट होते हैं और थोड़े ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल होते हैं। कई बार कुछ क्वेश्चंस लेंदी होते हैं तो आप उन क्वेश्चंस को छोड़ सकते हैं, क्योंकि NTSE एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम है और आपको फास्ट कैलकुलेशन और क्वेश्चन सॉल्व करना होगा।
अगला हम लोग बढ़ते हैं एसएसटी की तरफ। एसएसटी में मैं सीरियसली रिकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ NCERT पर ही स्टिक करें, आपको कहीं कोई भी एक्स्ट्रा रिसोर्सेज यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। NCERT पे स्टिक करने का मतलब है कि आपको सिर्फ NCERT में जो डिटेल्स दी गई हैं उनके अराउंड ही जो कॉन्सेप्ट्स रिवॉल्व करते हैं उन्हें समझने की ज़रूरत है। मैंने NCERT बेस्ड एक सीरीज़ लाई है, आप उन्हें देखकर ये समझ सकते हैं कि किस तरह के शॉर्ट नोट्स काम आते हैं NTSE एग्जाम में तैयारी करते वक्त। आपको अगर आप फर्स्ट स्टेज किसी ऐसे स्टेट से देते हैं जिसमें स्टेट बोर्ड की बुक्स फॉलो होती हैं तो उन स्टेट बोर्ड्स की बुक्स भी पढ़नी होगी, क्योंकि ये जो फर्स्ट स्टेज होता है उसके क्वेश्चंस को स्टेट बोर्ड ही सेट करती है, इसीलिए कई बार कुछ क्वेश्चन स्टेट बोर्ड की बुक से ही आ जाते हैं। इसके साथ आपको कुछ जनरल इंफॉर्मेशन भी पता होनी चाहिए अपने स्टेट के हिस्ट्री और ज्योग्राफी के बारे में, जैसे इंपॉर्टेंट लीडर्स कौन थे उस स्टेट से, इंपॉर्टेंट फोर्ट्स अगर या फिर हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं वो कौन-कौन से हैं आपके स्टेट में, और इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स, रिवर्स जो आपकी स्टेट से बहती हैं, इन चीज़ों को भी आप एक बार रीडिंग दे लें, हो सकता है इनसे एक या दो मार्क्स के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएं। अगला हम लोग बढ़ते हैं मेंटल एबिलिटी की तरफ। मेंटल एबिलिटी में जो पहली बुक है वो है आर एस अग्रवाल की जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड करके एक बुक आती है, वो उससे आपका 60% मैथ का सिलेबस हो जाना चाहिए अगर आप उसके सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। बाकी जो 40% बचा वो जनरली ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनमें आपको पैटर्न्स आइडेंटिफाई करने होते हैं, मिसिंग कैरेक्टर्स भरने होते हैं, तो उन चैप्टर्स के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बैंक पीओ लेवल के जो रिसोर्सेज फ्रीली अवेलेबल हैं ऑनलाइन उन्हें यूज़ करें और धीरे-धीरे आपके प्रैक्टिस से ये कॉन्सेप्ट्स आपके आसान होते जाएंगे और मेंटल एबिलिटी में आप फुल मार्क्स भी स्कोर कर सकते हैं। अब ये तो हुई सभी सब्जेक्ट्स की बात। अब हम लोग स्पेसिफिक रिसोर्सेज की तरफ बढ़ते हैं, जैसे अरिहंत की जो बुक आती है या फिर टाटा मैग्रॉ की जो बुक आती है। तो इन बुक्स में ये अच्छी बुक्स तो हैं, लेकिन इनमें मैंने कुछ डिसएडवांटेजेस पाए हैं और मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि मैंने इन बुक्स को यूज़ नहीं किया था अपनी प्रिपरेशन के टाइम। मैंने एक बार देखा ज़रूर था इन्हें, लेकिन उनमें कई दिक्कतें थी जिसके कारण मैं इन्हें यूज़ नहीं करता था। सबसे पहला जो इसमें दिक्कत आता है वो है एरर्स। काफ़ी सारे एरर्स इन बुक्स में मैंने देखी है। कई बार तो कई ऑब्वियस चीज़ों को लेकर भी इनमें गलत आंसर्स दिए रहते हैं और हो सकता है कि आपकी प्रिपरेशन मिसगाइड हो जाए इनके कारण। दूसरा है कि ये कॉस्टली होते हैं। जैसा हम लोग जानते हैं फाइव टू सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की आती हैं और हो सकता है कई सारे स्टूडेंट्स इसे अफोर्ड न कर सकें एक एग्ज़ाम के लिए। अगला है कि ये NTSE स्पेसिफिक नहीं होती हैं। जी हाँ, ये NTSE resources NTSE specific नहीं होती हैं। अगर आप इन बुक्स को खोलकर देखेंगे तो इनमें कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कभी नहीं आएंगे NTSE में। जैसे NTSE आपसे नहीं पूछेगा कि पालमपुर में कितने लोगों के पास 2 हेक्टेयर्स की ज़मीन है, लेकिन इन बुक्स में ऐसे क्वेश्चंस को भी इंक्लूड कर लिया गया है। तो आपको अपने थॉट्स पर इन्हें खरीदना है, आप खरीद सकते हैं, इन्हें यूज़ कर सकते हैं। इनमें एक लार्ज नंबर ऑफ क्वेश्चंस और लार्ज वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस होते हैं। आप अपनी प्रिपरेशन को इसके हिसाब से मैच कर सकते हैं।
अगला हम लोग आते हैं दिनेश भारती भवन जैसे बुक्स को लेकर। इनके बारे में भी मुझसे कई स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन पूछा था, तो मैं बता दूं कि ये जो बुक्स होते हैं वो NTSE के लिए काफ़ी यूज़फुल नहीं है। आप मैथ्स के लिए तो ऐसे बुक्स यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपको क्वेश्चंस लगाने हैं, लेकिन साइंस के लिए थ्योरी पढ़ते वक्त आप इन बुक्स को यूज़ न करें तो बेहतर है, क्योंकि ये बुक्स का जो लेवल होता है वो NCERT based ही होता है और इसमें कोई नए कॉन्सेप्ट्स डिटेल में डिस्कस नहीं किए गए होते हैं। ये बस आपकी NCERT की कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग को थोड़ा और बेहतर करेगा, जिससे आपको बोर्ड्स में तो हेल्प हो सकती है, लेकिन NTSE जैसे एग्जाम में जहां आपको कुछ एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स भी चाहिए होते हैं और डिटेल में आपको डेप्थ में जाना होता है, तो ऐसे रिसोर्सेज ये बुक्स प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। तो आप अपनी डिस्क्रिप्शन पर ख़रीदें इन बुक्स को और मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। इसी के साथ ये video खत्म हुआ। आप हमारी Strategy video देख सकते हैं NTSE को लेकर। इसके साथ ही जो रिसोर्सेज मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ आप उसे भी एक बार चेक कर सकते हैं। Thank you.